Asslamo alekum दोस्तों। दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा दोस्तों, आज मैं जो वीडियो आप लोगों के लिए लेके आया हूँ वो है Brick work के ऊपर कि चुनाई करते वक्त हमें कौन कौन से जो पॉइंट्स हैं उनको नोट आउट करना चाहिए, उनको मद्देनज़र रखना चाहिए। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं अपने इस चैनल पे civil engineering, drawing, design, construction के जो टॉपिक्स हैं उनको मैं inshallah कवर किया करूँगा। अल्लाह अच्छे से अच्छा कंटेंट लेके आऊँगा और ऐसी वीडियोस बनाऊँगा जो आप लोगों के लिए बेनिफिशियल हो। स्पेशली मेरा जो चैनल है वो सिविल इंजीनियरिंग और डी ए सिविल वाले के स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स के लिए है, उनके लिए मेरा चैनल काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। सो uh, मैं inshallah प्रैक्टिकल वे में विद एग्जांपल आप लोगों को uh, समझाने की कोशिश करूँगा uh, हर चीज़ को। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। अच्छा दोस्तों, <clears throat> जैसा कि मैं बता चुका हूँ, Ckecklist फॉर Brick Work, चुनाई करते वक्त किन किन पॉइंट्स को मद्देनज़र रखा जाना चाहिए। सबसे पहले हम बात करते हैं जी, जहाँ पे भी आपने चुनाई स्टार्ट करवानी है ना, जहाँ पे भी चुनाई स्टार्ट हो, ख्वाह वो जो है ना वो फाउंडेशन का हो या छत के ऊपर हो, जहाँ पे भी Brick work स्टार्ट करवाना है, सबसे जो पहला काम है वो ये है कि ये मैंने मेंशन किया हुआ है point, surface should be slightly wet. इसका मतलब ये है कि आपकी जो नीचे सतह है ना, जो सरफेस है जिसके ऊपर अपनी जो दीवार है उसको ले किया जा रहा है, पहला रद्दा लगाया जा रहा है, उसको थोड़ा सा आप लोगों ने ना वेट कर लेना, मीन्स कि थोड़ा सा पानी लगा लेना है, जो कि बहुत ही ज़रूरी है। अक्सर इस चीज़ को ना इग्नोर किया जाता है। एक पॉइंट ये हो गया। उसके बाद दोबारा दूसरा जो पॉइंट है वो है फ्रॉग शुड बी अपवर्ड। मतलब आपकी जो कश्ती है, जो कश्ती बनी होती है ईंट के ऊपर, आपने अगर देखा होगा ईंट के ऊपर एक कश्ती बनी होती है, उस कश्ती का मकसद ये होता है कि एक तो जो कारीगर होता है ना उसकी ब्रिक के ऊपर एक तो जो ग्रिप है वो काफ़ी मजबूत होती है, दूसरा उसके ऊपर जो है ना वो इसका भट्टे का नाम वगैरह जिस कंपनी की ईंट हो सप्लाई हो रही है उसका नाम मेंशन होता है। तीसरे नंबर पर उसका फ़ायदा यह है कि मसाला जो है ना उसमें सही तरह जो है ना वो धंस जाता है, जिसकी वजह से जो ब्रिक की वॉल है उसकी जो स्ट्रेंथ है वो काफ़ी जो है ना वो अचीव होती है। अगला पॉइंट है हमारा जी, cut pieces of brick, bricks should not be used at mid. Cut pieces से मुराद ये है कि हमारी जो इंजीनियरिंग टर्म में उसको बोलते हैं, एक एक को बोलते हैं डेली बोलते हैं पंजाबी में, जबकि इंजीनियरिंग टर्म में उसको बोलते हैं क्वीन क्लोजर। दूसरा होता है आपका आधा, जिसको बैट बोलते हैं, हाफ बैट हो गया, उसके बाद पौना हो गया जिसको क्वार्टर बैट बोलते हैं। इस तरह के टेक्निकल टर्म्स हैं। खैर मैं ज़रा टेक्निकल टर्म्स को यूज़ नहीं करूँगा, मैं ज़रा सिंपल वे में आप लोगों को समझाने की कोशिश करता हूँ कि जो कट पीसेस होते हैं ना छोटे छोटे, जो ए, ए, हमारे जोड़ों के तसलसल को, जॉइंट्स की कंटिन्यूटी को ब्रेक करने के लिए यूज़ किए जाते हैं साइड्स पे, वो हमेशा साइड्स पे यूज़ होने चाहिए, मिड में यूज़ नहीं होने चाहिए। अक्सर आप लोगों ने देखा, अगर आप कभी गौर कीजिए, जो अनाड़ी कारीगर होगा ना वो ज़्यादा नहीं, लेकिन सम टाइम होता ये है कि वो बीच में अपनी चाल बनाने के लिए, मिस्त्री की ज़ुबान में उसको बोलते हैं अपनी चाल सीधी करने के लिए, वो करते क्या है कि जो कट पीस है ना, लाइक डेली हो गया, इसको पौना बोल, वो चुनाई के बीच में रख लेते हैं, जो कि टेक्निकली दुरुस्त नहीं है। इससे चुनाई देखने में भी जो है ना वो बड़ी बुरी लगेगी और कोई भी बंदा जो आपको आपके काम को आके चेक करेगा ना तो वो आपको क्रिटिसाइज़ करेगा, यार इस बंदे को काम का पता नहीं है। सो ये पॉइंट्स जो है ना वो ये चेक करने वाला कि आपका जो ये कट पीस है वो हमेशा आपके साइड पे होना चाहिए, साइडों पे होना चाहिए, बीच में कट पीस कोई नहीं होना चाहिए। मतलब ये अगर आपकी एक दीवार है ना, ये सपोज़ ये एक दीवार है, तो यहाँ पे अगर सबसे पहले उन्होंने ये देखें, ये पहला रद्दा हो गया। सपोज़ ये पहला रद्दा लगाया जाता है जी आपका, इसको बोलते हैं हेडर कोर्स, या मिस्त्री की ज़बान में इसको बोलते हैं जी सेरू का रद्दा। ये लगाया, उसके बाद ऊपर जो है चाल को तोड़ने के लिए यहाँ पे करेंगे क्या जी, पोना डाल लेंगे, ये ये पोना यहाँ पे डल गया। आगे फिर आपकी ऊपर दूसरा जो रद्दा होगा वो होगा स्ट्रेचर कोर्स, जिसको बोलते हैं जी बाई का रद्दा। दूसरा जो रद्दा होगा ना वो आपका पूरी की पूरी ईंट होगी, यानी कि बीच में आप लोगों का ये जो कट पीस टाइप है, मीन्स कि जो भी कट पीस होगा, डेली हो, पौना हो, आधा हो, वो बीच में दोस्तों नहीं आना चाहिए। अगर बीच में आ गया तो समझ लो वो बंदा कारीगर नहीं है। क्लियर हो गया दोस्तों।
इसी पॉइंट में दोस्तों एक चीज़ और देखने वाली है, वो ये है कि आपके चूँकि जो कट पीसेस है वो साइड्स पे यूज़ हो रहे हैं, उनका मकसद सिर्फ यही है कि एक तो चाल बनाई जा सके। चाल बनाने से मुराद ये है कि आपके जो जोड़ है, जोड़ों के ऊपर जोड़ ना आए, जोड़ों की कंटिन्यूटी को ब्रेक किया जा सके, इसलिए ये कट पीसेस यूज़ किए जाते हैं। तो ये चीज़ ज़रूर देखनी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जोड़ के ऊपर जोड़ नहीं आना चाहिए आपका। ठीक हो गया दोस्तों। अच्छा दोस्तों, ये जो पॉइंट्स हैं जिनको मैं अभी हाईलाइट्स कर रहा हूँ इस Video में, ये सिर्फ सिर्फ चुनाई के दौरान नोट करने वाले पॉइंट है। बाकी आपके जो दूसरे पॉइंट्स हैं कि आपका जो ईंट है वो किस टाइप की होनी चाहिए, ईंट की क्वालिटी कैसी होनी चाहिए, मसाला आपका किस रेशो का होना चाहिए, ईंटों की क्यूरिंग होनी चाहिए प्रॉपर, वो एक अलहदा टॉपिक है। ठीक हो गया दोस्तों, आज के टॉपिक में मैं सिर्फ और सिर्फ क्लियर कवर कर रहा हूँ कि आपके चुनाई के दौरान जो आप लोगों ने पॉइंट चेक करने हैं वो कौन कौन से हैं। ठीक।
हमारा जो पॉइंट है वो है नंबर चार पे जी लेवल्स। तो लेवल्स की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो लेवल्स आपके होते हैं दो तरह के, एक होता है हॉरिजॉन्टल लेवल, दूसरा होता है वर्टिकल लेवल। सबसे पहले बात करते हैं जी हॉरिजॉन्टल लेवल की। तो हॉरिजॉन्टल लेवल से मुराद ये है कि आपकी जो भी चुनाई हो रही है उसका एक कोना और दूसरा कोना बिल्कुल आपस में लेवल होने चाहिए। वो लेवल कैसे करने हैं, जैसे ही चुनाई स्टार्ट होगी ना, फर्स्ट ऑफ ऑल तो कोशिश करनी है कि नीचे जहाँ पे आपने चुनाई जहाँ से स्टार्ट की है ना, जिस सरफेस के ऊपर, पहले तो वो लेवल होना चाहिए। अगर उसमें उन्नीस बीस हो तो नो प्रॉब्लम, आपने दो तीन रद्दों में उसको कवर कर लेना है। कवर कैसे करना है कि पाइप लेवल, इस पर मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम Video बनाऊंगा। पाइप लेवल के जरिए आप लोगों ने चेक कर लेनी है कि आपका जो लेवल्स हैं वो बिल्कुल ठीक है। अगर फिर भी उन्नीस बीस हो तो नो इशू, आपने दो से तीन चार मजीद रद्दों में इसको कवर कर लेना है। जैसे ही थोड़ा सा आप ऊपर आते हैं ना, उसके बाद करना क्या है दोस्तों कि एक लगाना लेवल का निशान आप लोगों ने, वो लेवल का निशान नीचे आपका जो फ्लोर लेवल है ना, फ्लोर मार्जिन छोड़ के, इस पर मैं इस पर भी inshallah मैं Video एक बनाऊंगा। अभी आप मेरी पॉइंट का पॉइंट को बस समझिए, दो या तीन इंच इसका फ्लोर मार्जिन छोड़ के आप लोगों ने एक निशान लगा लेना इसका, जो ना वो एक मार्क लगा लेना, निशान लगा लेना। दो सपोज़ आपने दो फुट उठा के निशान लगा लिया, आपने चुनाई अपनी लेके जानी है, टोटल हाइट उसकी करनी है बारह फीट या सपोज़ दस फीट कर ले, तो वो लेवल का निशान आपने दो फीट अगर लगाया ना, ये देखे दोस्तों, सपोज़ ये आपकी दीवार है, मैं स्टार्ट कर दिया कारीगरों ने, ये आपका जो दूसरा रद्दा लग गया, उसके बाद ये तीसरा लग गया, देन ये चौथा लग गया, ठीक हो गया। ये बस मैं आप लोगों को समझाने के लिए बता रहा हूँ दोस्तों। अच्छा, ये लग गया, ये देखें। उसके बाद यहाँ से आप यहाँ से आपने ना दो फीट उठा के एक लेवल का निशान लगा लिया, ये यहाँ से भी एक लेवल का निशान लगा लिया, ये लेवल का निशान नीचे से एक जगह से मेजरमेंट टेप के साथ लगा लेना, दूसरी जगह से उसको शिफ्ट करना है through pipe level, pipe level के जरिए लेवल लगा लेना। ये लेवल लग गया, ये आपका लग गया जी नीचे से दो फीट, ये आपका समझ लें ग्राउंड है या एफ एफ एल है जिसको बोलते हैं फिनिश फ्लोर लेवल। यहाँ से आपका लेवल का निशान लग गया दो फीट उठा के। आपने टोटल हाइट इसकी करनी है बारह फीट, तो मीन्स कि आपका दो बारह से दो माइनस करेंगे तो इस लेवल के निशान से आपकी टोटल हाइट होगी दीवार की दस फीट। दस फीट तक आपने दीवार लेके जानी है। तो करना क्या है, इससे एक तो आपकी टोटल हाइट जो है ना, एक तो इससे वो आप लोग चेक कर लेंगे, वो बिल्कुल लेवल में होगी। दूसरे नंबर पे जैसे जैसे Brick work होता जाएगा ना, हर दो या तीन या चार दो बाद आप लोगों ने चेक करते जाना है, आया कि आपकी चुनाई बिल्कुल इक्वल ये लेवल में जा रही है। ऐसा ना हो कि आप लेवल जो है ना वो ना लगाएं, चुनाई वाले चुनाई करते जाएँ, एंड पे जाके होता क्या है सम टाइम कि मतलूबा जो हाइट है वो पूरी करने के लिए या तो रद्दा जो है वो काट के लगाना पड़ता है, या मोटर ज़्यादा कर देते हैं बहुत ज़्यादा, या जो है ना वो आपका जो उसको बोलते हैं बंद, वो लगा देते हैं, देसी में मिस्त्री की ज़ुबान में उसको बोलते हैं बंद, वो मिस्त्री लोग लगा देते हैं जो कि टेक्निकली भी दुरुस्त नहीं है। तो ये लेवल लगाने का मकसद सिर्फ इन सारी चीज़ों को कवर करना है कि आपका जो हर रद्दा है, हर लेयर है, वो बिल्कुल लेवल में हो और आपका जो मैक्सिमम हाइट है वो भी बिल्कुल एंड पे जीरो जीरो हो जाके उसमें भी कोई उन्नीस बीस भी ना हो। तो सपोज़ ये दस दो फुट आपने उठा के लगा लिया, उसके बाद आपने जाना दस फीट। आप मिसाल अज्यूम कर लीजिए आपने चार रद्दे इस लेवल के निशान से आप ना ऊपर चले गए हैं, चार रद्दे अप्रॉक्सीमेटली एक फीट बनता है बारह इंच। आपने चेक करना है यहाँ से अगर बारह इंच है ना तो यहाँ से भी बारह इंच ही होना चाहिए, ये ना हो यहाँ से बारह हो रहा है यहाँ से तेरह, अगर यहाँ से बारह यहाँ से तेरह हो गया इट्स मीन कि ये वाला जो कोना है ना ये एक इंच अप है। तो इस चीज़ को मैसल लोग जो है ना वो अपने मसाले में कवर कर लेते हैं, ठीक हो गया। इसी तरह मज़ीद अगर आप उन्हें ऊपर जाना है, ठीक है, तो वह मतलब अगर आप दो फुट लगा रहे हैं तो दो फुट बनते हैं आपके चौबीस इंच, यहाँ से अगर चौबीस इंच होगी तो यहाँ से भी आपने चौबीस इंच ही करनी है, ठीक हो गया। और हाँ, ज़्यादा ऊपर नहीं जाना आप लोगों ने, क्योंकि मैंने अपना पॉइंट एक अगर मेंशन भी किया हो कि एक दिन में मैक्सिमम हाइट जो है ना वो आपकी एक से डेढ़ मीटर या अप्रोक्सीमेटली चार जो है ना फीट होनी चाहिए। और वैसे भी जो Brick work है ना वो अप्रोक्सीमेटली नॉर्मली जो है ना वो तीन स्टेजेस में ही होता है। एक पहली स्टेज में चार फीट तक सारा Brick work कर लिया जाता है, दूसरी स्टेज में जो है ना वो डोर लिंटल्स तक किया जाता है, और तीसरी स्टेज में उसको ना फाइनल कर दिया जाता है छत तक, ठीक हो गया दोस्तों।
अच्छा ये क्लियर हो गया ये पॉइंट आपका। अच्छा ये आपका दोस्तों हॉरिजॉन्टल लेवल है, इसमें साइडों का तो लेवल आपने लेवल के ज़रिए चेक कर लिया, जबकि बीच में जो चीज़ देखने वाली है वो ये है कि आपका जो सूतर है ना वो ईंट के एजेस के साथ बिल्कुल मिला हुआ होना चाहिए। ये ना हो कि सूतर आपका अप हो ईंट डाउन हो, या सूत्र ईंट अप हो और सूतर डाउन हो। ऐसा करने से होगा कि आप क्या ये आपका साइडों से तो लेवल हो जाएगा लेकिन बीच में ऐसे लहरें बन जाएंगी, तो जो कि ठीक नहीं है, ठीक है। बीच में आपने लोगों ने सूत्र का भी ख्याल रखना है, साइडों पे आप लोगों का लेवल करेगा आपकी ये लेवल के निशान, जबकि बीच में लेवल का काम सूत्र का है, ठीक हो गया। अच्छा उसके बाद बात कर रहे थे जी लेवल हॉरिजॉन्टल की, अभी बात कर रहे हैं जी वर्टिकल लेवल की। तो वर्टिकल लेवल बेसिकली जो है ना वो साइडों पे जैसे ही चुनाई स्टार्ट होती है ना तो मैसन लोग वो करते क्या हैं, वो जो ना इसको बोलते हैं प्लम बॉब, यानी कि देसी ज़ुबान में उसको बोलते हैं साल। साल स्कूल के ज़रिए आपने जो है ना वो हर रद्दे में मिस्त्री जो है ना वो साल को चेक करता है, ठीक है। तो, तो मतलब हर रद्दे में वो साल करता जाता है और ऊपर चलता जाता है। साल कैसे की जाती है ये भी मैं इंशाल्लाह इसको भी किसी और टॉपिक, इस टॉपिक पे भी इंशाल्लाह मैं वीडियो नेक्स्ट टाइम बनाऊंगा, कवर करूंगा इसको भी। तो अच्छा ऐसे जो ना इसका वर्टिकल लेवल जो है वो चेक किया जाता है। हॉरिजॉन्टल लेवल मीन्स ऐसे लेवल होगा आपका बिल्कुल, मतलब ये ग्राउंड के ज़मीन के हॉरिजॉन्टल एक्सेस के साथ बिल्कुल जो है ना वो पैरेलल होगी, ठीक है। जबकि जब आपकी वर्टिकल की बात करें तो वर्टिकल ज़मीन के हॉरिजॉन्टल एक्सेस के साथ 90 के एंगल बनाएगी बिल्कुल स्ट्रेट। जो टेक्निकल बंदे हैं वो मेरी इस बात को समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक हो गया। तो इस तरह जो है ना आपका वर्टिकल लेवल दोस्तों होगा। वर्टिकल लेवल के केस में भी आपने क्या करना है कि साइडों पे सॉल के जरिए उसका लेवल तो हो जाएगा, जबकि बीच में आप लोगों का लेवल करना है सूत्र ने। तो इस वर्टिकल लेवल में भी सूत्र को देखना है कि सूत्र आपके जो ईंट के एजेस हैं ना उनके साथ बिल्कुल मिला हुआ होना चाहिए, आगे पीछे ना हो, ठीक हो गया दोस्तों। ये हो गया हमारा जी लेवल। अगला पॉइंट है जी हमारा maximum height should not should be one to डेढ़ मीटर अप्रॉक्सीमेटली, ये मैंने कवर कर दिया, आप लोगों को बता दिया, ठीक हो गया। अगला बात है मोटर थिकनेस, मतलब जो मसाला है उसकी जो थिकनेस है दोस्तों वो दो सूत्र तीन सूत्र मैक्सिमम आधी इंच से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, यानी कि मैक्सिमम बारह एम एम से ज़्यादा आपकी थिकनेस जो है ना वो अलाउ नहीं है दोस्तों, इससे ज़्यादा होनी भी नहीं चाहिए। वो होगी तभी कि अगर अनाड़ी को कारीगर लगा होगा या जो बंदा काम को एग्जीक्यूट कर रहा है, काम को मॉनिटर कर रहा है, वो इसको चीज़ को चेक नहीं करेगा, बंदे अनाड़ी लगे होंगे तो वो जैसे उनका दिल करता जाएगा वो जो है ना वो मसाला बिछा के तो चुनाई लगाते जाएंगे। मतलब आपका जो मसाला है ना वो ज़रा थिन लेयर में होना चाहिए, ठीक है। चुनाई लगी भी प्यारी लगेगी और टेक्निकली भी ये चीज़ बड़ी दुरुस्त है, ठीक है। तो ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है, मैं वो आपके साथ, आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। अगला हमारा पॉइंट है जी टूथिंग। टूथिंग यानी कि जिसको मिस्त्रियों की ज़ुबान में बोलते हैं जी दाढ़े। दोस्तों दाढ़े आप लोगों के बिल्कुल जो है ना वो स्ट्रेट होने चाहिए। जहाँ पे भी कोई भी दीवार आप लगवा रहे हैं ना वहाँ पे एक चीज़ ये ज़रूर देखनी है कि जहाँ पे अगर आप साइट इंजीनियर हैं, साइट पे वर्किंग करवा रहे हैं या आपके पास ड्राइंग्स हैं, मतलब जैसे भी आप लोगों ने प्लानिंग की है, जिस तरह का आपका काम है ना, आप उसके मुताबिक देख लेना कि अगर आपका बीच में से कोई दीवार निकल रही है, यानी कि वहाँ पे आप लोगों ने दाढ़े छुड़वा देने हैं, टूथिंग इसको बोलते हैं, तो वो दाढ़े भी आप लोगों के बिल्कुल स्ट्रेट होने चाहिए, दाढ़ों में उन्नीस बीस भी ना हो, ठीक हो गया। जी हमारा पॉइंट है, पॉइंट जो है ये जी आपका मोटर का जॉइंट जो है उसकी थिकनेस तो मैंने क्लियर कर दी है। ये जब आपका Brick work कंप्लीट हो जाए ना दोस्तों, तो Brick work के बाद करना क्या, उसको बोलते हैं जी दराजी। जो वर्टिकल जॉइंट्स हैं और हॉरिजॉन्टल जॉइंट्स हैं उनमें दराजी ज़रूर लगवा लेनी है। मतलब वो थोड़ा सा ना उसको छेदना बोलते हैं, थोड़ा सा अंदर ब्रिक के जो सरफेस है उससे थोड़ा सा अंदर होने चाहिए, ठीक है। आपके जॉइंट का जो मोटर है उससे ये है कि आपकी चुनाई एक तो खूबसूरत लगेगी, आपने उसको ऊपर ब्रश ब्रश वगैरह या झाड़ू वगैरह लगा के ना एक्स्ट्रा जो मसाला वगैरह ना उसको जो ना वो सफाई कर देनी है, तो उसके बाद दराजी लगवा देनी है। दराजी लगाने का फ़ायदा एक तो ये है कि दीवार आपकी खूबसूरत नजर आएगी, उस मसाला जो मोटर आपका अंदर तक जाएगा, जिसकी वजह से आपका जो Brick work है और आपका जो प्लास्टर है बॉन्डिंग उसके दरमियान अच्छी बनेगी। तो लास्ट लोग लास्ट पे आ जाता है जी ग्राउटिंग। मतलब ग्राउटिंग से मुराद यह है कि आपका जहाँ पे चुनाई का एंड होगा ना, आखिरी रद्दा जो होगा, उसको ऊपर से आप लोगों ने एक थिन सी लेयर मसाले की बिछा के तो उसको कवर कर देना। उसका फ़ायदा ये है कि दोस्तों कि अगर आप ऐसा नहीं ना करते तो वो ऊपर वाले जो रद्दे होंगे ना, अक्सर ऊपर जो है ना वो हेडर जो लेयर है जिसको सेरू का रद्दा बोलते हैं वही लगाया जाता है, तो वो बड़ी आसानी से जो है ना वो उतर जाता है, ठीक है। चुनाई बड़ी बुरी लगती है। अगर आप ऊपर एक ग्राउटिंग कर देते हैं ना तो उसका फ़ायदा ये है कि वो आपकी जो चुनाई है या एटलीस्ट जो आखिरी रद्दा है ना वो आपका रद्दे वगैरह उखड़ते नहीं है, ईंट कोई भी निकलती नहीं है ईजिली वहाँ से। ठीक हो गया दोस्तों, तो ये मेरे पॉइंट्स हो गया दोस्तों। आप लोगों को इसके मतलब कोई भी अगर कोई क्वेश्चन करना तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं inshallah हर कमेंट्स का रिप्लाई दूंगा। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।